Welcome to Invesmate Hindi guys, मेरा नाम है अमरजीत और आज का स्टॉक और इंडेक्स एनालिसिस होगा मेरे साथ, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता ही है कि हम हर दिन डेली एनालिसिस लेके जो वीडियो आते हैं उसमें हम दो इंडेक्स डिस्कस करते हैं कि कैसे हमारे क्या ट्रेड अपॉर्चुनिटी बन सकती है नेक्स्ट डे, क्या हमारा Trade plan होना चाहिए अकॉर्डिंग टू डिफरेंट मतलब कि सिनेरियोज, जो भी अलग अलग सिनेरियो बनेंगे उसके हिसाब से हम कैसे कैसे अपना ट्रेड लेंगे। निफ्टी या bank nifty में अगर हम option trading करते हैं, फ्यूचर्स ट्रेडिंग करते हैं, जो भी करते हैं, ठीक है, डेरिवेटिव में ट्रेड करते हैं, तो उसके अलावा हम तीन स्टॉक्स डिस्कस करते हैं जिनमें कोई ट्रेड अपॉर्चुनिटी हमें नेक्स्ट डे मिल सकती है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स से। निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में हमको क्या देखने को मिल रहा है कि इसने मतलब कि लास्ट टाइम जब मैंने वीडियो बनाया था उसके बाद ये हुआ था कि मैंने ये सवाल छोड़ दिया था कि भाई यहाँ से आपका एक ब्रेकआउट होगा या नहीं, ठीक है। तो ब्रेकआउट तो हुआ, लेकिन इस ये ब्रेकआउट सस्टेन क्यों नहीं किया, क्योंकि हमको दिख गया सामने ही यहाँ ये जो ब्रेकआउट होने के बाद शुरुआत के पंद्रह मिनट का जो कैंडल है वो नीचे बना और अभी तक वो कैंडल ब्रेक नहीं हो पाया। तो एक तो अलग यहाँ पे एक लेवल बनी गया, लेकिन अभी ये लेवल उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैंने इसको ड्रॉ नहीं किया है, ठीक है। तो ये लेवल कहाँ पे बना है, बाईस हज़ार लगभग तीन सौ के अराउंड ये एक लेवल क्रिएट हुआ है। तो एक नया लेवल तो मार्केट बना ही चुका है, मतलब एक नया हाई बनाया थोड़ा। नया हाई बनाने के बाद क्या हुआ कि वो हाई तो वहाँ से सिर्फ नीचे ही नीचे आता ही जा रहा है, ठीक है। फिर वहाँ आया, फिर वहाँ से ये ऐसे गया, तो अगर आप देखोगे तो ये डाउन ट्रेंड में चल रहा है, ठीक है। लेकिन जैसा कि हमको पता है कि ये मतलब कि बड़े टाइम फ्रेम पे तो ऑलरेडी ये कंसोलिडेशन फेज में है, तो ये डाउन ट्रेंड अभी है, फिर हो सकता है ये अप ट्रेंड में बदल जाए, तो कुछ पता नहीं है, ठीक है। तो हम तो हम नेक्स्ट डे के हिसाब से, नेक्स्ट डे के पर्सपेक्टिव से अगर देखेंगे, नेक्स्ट डे के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे, तो हम हम देखेंगे कि हम कौन सा लेवल को ब्रेक करने या रिजेक्ट होने पे क्या सिनेरियो बनेगा, उस हिसाब से अपना Trade plan बनाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब आ जाते हैं एग्जैक्टली कहाँ पे आज क्लोजिंग हुई है। तो हमको दिख रहा है कि भाई यहाँ पे ये जो बाईस हज़ार दो सौ का लेवल था, और कल ये परसों I think कल ही कल इसको ब्रेक ब्रेकडाउन हो गया था ये लेवल बाईस हज़ार दो सौ का, नीचे आया। ये इक्कीस हज़ार नौ सौ का ये लेवल पुराना, ये सारे लेवल्स पहले भी मतलब कि काम करते रहे हैं, सपोर्ट का रेजिस्टेंस का, जब भी उनका पोलैरिटी चेंज होता रहता है आपको पता ही है। तो इसका ब्रेकडाउन हुआ बाईस हज़ार दो सौ का, ठीक है। तो उसके बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट इसको मिला, आज जाके मिला है, वो है इक्कीस हज़ार नौ सौ पे, ठीक है। अब इक्कीस हज़ार नौ सौ पे बहुत अच्छा सपोर्ट मिला इसको, वहाँ से ही ऊपर की तरफ अपना शुरू कर दिया। और लास्ट में जब आप क्लोजिंग देखोगे, जो क्लोजिंग के पहले का दो कैंडल है वो एक्सेप्शनली बहुत बड़ा है और उसका जो वॉल्यूम का जो बार दिख रहा है वो भी काफ़ी बड़ा बड़ा है, ठीक है। तो देखने में तो ये लग रहा है कि क्लोजिंग करते टाइम काफ़ी ज़्यादा जो बायर्स हैं उन्होंने अपना काफ़ी डोमिनेट किया है मार्केट को, अच्छा एक पोजीशन बनाया है बाइंग साइड में, इसीलिए हमको वॉल्यूम में भी बहुत ज़्यादा, देखिए आप वॉल्यूम देखिए यहाँ पे इस ये तो मतलब एक एवरेज हाई चल रहा था इस मतलब वॉल्यूम में इनका, और अचानक से आज जैसे ये मार्च ट्वेंटी नाइन है, लीप ईयर का आज जो है कि मंथ का लीप ईयर मंथ है आज, उसका ये लास्ट डे था। तो जो भी ये मतलब फिनोमेना उस वक्त छोड़ी दी है, लेकिन हम जो सामने हमारे जो डेटा देख रहा है उसमें हमको क्या देखने को मिल रहा है कि एक्सेप्शनली मतलब ये इसमें एक पोजीशन बना है बहुत ज़्यादा बड़ा जो भी है हमको ये देखने को मिल रहा है। तो ये जो देख के लास्ट का दो कैंडल हमको क्या देखने को मिल रहा है कि बहुत स्ट्रॉन्ग बुलिशनेस आ गया है, ठीक है, और क्लोजिंग हो गया हमारा बाईस हज़ार दो सौ। तो नेक्स्ट डे हमको क्या क्या एक्सपेक्ट हो सकता है, लेकिन हम तो सारा लेके चलेंगे, लेकिन बेसिकली अगर हमको क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मे बी कल इसमें एक ब्रेकआउट आए, ठीक है, और ब्रेकआउट आने के बाद ये फिर से अपना जो प्रीवियस हाई था एक यहाँ पे बाईस हज़ार दो सौ वहाँ तक जा सकता है, या बहुत ज़्यादा अगर वो आ गया तो ऊपर भी जा सकता है, ठीक है। तो हमको कैसे कैसे ट्रेड करना है, कब कब कैसे ट्रेड करेंगे, किस किस सिचुएशन में, वो हम समझ लेते हैं। तो नॉर्मली हमको क्या देखना है कि अगर बाईस हज़ार दो सौ पे इसी पॉइंट पे अगर हमको फ्लैट ओपनिंग हो जाती है और बाईस हज़ार दो सौ ऑलरेडी ये मतलब कि आपका ऊपर तो जा ही चुका है इसके, ठीक है, वहाँ पे अब मतलब ब्रेकआउट वाले मतलब अपने रेजिस्टेंस के पास है। तो यहाँ पे अगर इसका जो हाई है ना, प्रीवियस हाई, ये अगर ब्रेक हो जाता है, ठीक है, तो तब हमको एक सिग्नल मिलेगा कि अभी बुलिशनेस जो है, ये जो रैली जहाँ से इस सपोर्ट से जो रैली शुरू हुई थी वो आगे कंटिन्यू होने वाली है। तो अगर इसका हाई ब्रेक हो जाता है और एक ग्रीन कैंडल अच्छा खासा बनता है, अब इस तरह से नहीं हाई होना चाहिए। देखो ये जो है ना, ये ये गलत सिग्नल है कि ऊपर गैप अप हो के, अभी तो गैप अप की बात भी नहीं कर रहे, लेकिन इनकेस मैं भाई अभी बीच में ही बता रहा हूँ आपको कि ऊपर हाई ब्रेक करके नीचे की तरफ क्लोजिंग हो जाए वो वैलिड नहीं होता, नीचे से ऊपर की तरफ क्लोजिंग होनी चाहिए। तो मान लीजिए कि यहाँ पे ऐसे नीचे से ऊपर की तरफ एक कैंडल बन जाती है और ये हाई के ऊपर क्लोज हो जाती है, तो हमें अच्छा खासा एक सिग्नल मिल जाएगा कि अब ये जो बुलिशनेस है वो आगे कंटिन्यू रहेगी, तब हम एक बुलिश साइड में ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज दूसरा सिनेरियो हम अगर देखना चाहें तो दूसरे कॉन्टेक्स्ट में अगर देखना चाहें तो ये जो ये चल रहा है, ये आपको ये हमको क्या दिख रहा है कि डाउन ट्रेंड है। डाउन ट्रेंड में क्या बना है कि एक जो प्रीवियस जो सपोर्ट था, ये जो सपोर्ट था, ये एक रेजिस्टेंस के पास आके क्लोजिंग हुआ है। अगर हम इसको इग्नोर कर दें मान लीजिए, और नेक्स्ट डे हम सोचें कि भाई ये डाउन ट्रेंड, ये जो बड़े बड़े कैंडल्स है, ये जो एक मोमेंटम दिखा है हमको बुलिश मोमेंटम, उसको अगर इग्नोर कर दें तो ये भी पॉसिबल है कि कल यहाँ पे एक यहाँ से रिजेक्शन इसको मिल सकता है, ठीक है। तो रिजेक्शन मिलेगा तो एक बेरिश कैंडल फॉर्म होगी सेम जगह पे। अगर बेरिश कैंडल फॉर्म होती है तो फिर हमारा जो ट्रेड प्लान होगा वो नीचे की साइड होगा, हम नीचे की साइड फिर हम ट्रेड देखेंगे। तो इस तरह से अगर हम फ्लैट ओपनिंग होती है तो ट्रेड अपना प्लान कर सकते हैं।
अपने ओपनिंग और पंद्रह मिनट आधे घंटे के हिसाब से जो भी हमको देखने को मिल रहा है कि भाई नेक्स्ट फिफ्टीन मिनट आधे घंटे में क्या है मार्केट की चाल। जब तक हमको कोई क्लियर एक किसी भी साइड स्ट्रॉन्ग कैंडल बनती हुई नहीं दिखेगी, मान लीजिए कि बियरिश हो या बुलिश, तब तक हमको ट्रेड एंट्री नहीं बनानी है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं कि हमको गैप अप ओपनिंग में किस तरह से Trade plan करना है, ठीक है। तो मान लीजिए कि यहाँ इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग हो जाती है, गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो सीधी सी बात है कि अगर हल्का सा माइनर गैप अप ओपनिंग है तो, और अगर बुलिश कैंडल बन रही है, ठीक है, तो चांसेस यही रहेंगे कि भाई इसमें अभी जो ये ट्रेंड है ये कंटिन्यू करेगा, ठीक है, और उसको हम ब्रेक अवे गैप बोलते हैं। तो ट्रेंड कंटिन्यू करेगा, अगर ट्रेंड कंटिन्यू करता है तो ये ट्रेंड हम वेट कर सकते हैं कि ये जो बाईस हज़ार एक सौ का लेवल है, देखिए ये लेवल यहाँ से ड्राइव हुआ है, बाईस हज़ार एक सौ का लेवल है, इसको अगर ब्रेक कर दे तो और बेटर सिग्नल होगा कि हम इसमें मतलब कि बुलिशनेस मतलब और ज़्यादा है और हम अपना इस तरफ Trade plan कर सकते हैं। अगर हमको मान लीजिए कि इधर कहीं गैप अप ओपन हो जाता है, ठीक है, हमको ना इधर जाता है मार्केट, ना इसके ऊपर जाता है, ना इसके नीचे जाता है, तो फिर तो ट्रेड लेने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से हो गया कि अगर माइनर गैप अप है। अगर मेजर गैप अप ओपनिंग हो जाती है इन केस, मान लीजिए कि बाईस हज़ार एक सौ के ऊपर गैप अप ओपनिंग हो जाती है, तो फिर हमको जो Trade plan करना पड़ेगा वो उसके हिसाब से कि भाई कैंडल ही बताएगा हमको, ठीक है, कि कैंडल हमको बताएगा कि ठीक है ये भी पॉसिबल है, अगर गैप अप इतना गैप अप होके भी मार्केट ऊपर जा सकता है। तो जो भी शुरुआत के पंद्रह मिनट का बीस मिनट का कैंडल रहेगा, बीस मिनट नहीं तीस मिनट का, मतलब कि दो पंद्रह मिनट के कैंडल अगर एक साइड किसी भी साइड बनते हैं, ठीक है, मान लीजिए कि एक पंद्रह मिनट का कैंडल बना, एक बुलिश कैंडल, उसके बाद एक मान लीजिए कि एक और बुलिश कैंडल बन गया तो ऊपर की साइड। लेकिन अब दूसरा जो एक सिनेरियो बन सकता है वो क्या है कि इस टाइप का, देखिए गैप अप ओपनिंग भी हुआ, सब कुछ हुआ, लेकिन क्या हुआ, क्लोजिंग नीचे की साइड हो गया। तो मान लीजिए कि कल को यहाँ गैप अप ओपनिंग हो जाती है और क्लोजिंग नीचे की साइड हो जाती है, तो चांसेस क्या है, चांसेस है कि नीचे फिर हम वेट करेंगे कि मान लीजिए नीचे की साइड है तो इसको ऊपर से नीचे की साइड ब्रेक कर दे, ठीक है। तो जहां भी हमको जिस साइड ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, अगर इस साइड ऊपर ऊपर इसके इसको ब्रेकआउट हो रहा है और फिर आ, मतलब कि ग्रीन कैंडल बन रही है, तब तो हमको बुलिश साइड लेना है। यहाँ से अगर मतलब कि बेयरिश कैंडल बन रही है तो हमको वेट करना है कि इसका ब्रेकडाउन हो जाए बाईस हज़ार दो सौ का। इसके बीच में अगर कभी प्राइस रहेगा तो हम लोग थोड़ा अवॉइड कर सकते हैं ट्रेड उस टाइम, ठीक है। I hope कि ये आपको क्लियर हो गया होगा जो भी हमारा गैप अप ओपनिंग का सिनेरियोज है। अब हम गैप डाउन ओपनिंग का सिनेरियो डिस्कस कर लेते हैं। तो गैप डाउन ओपनिंग के केस में मान लीजिए कि यहाँ पे एक माइनर गैप डाउन ओपनिंग होती है, ठीक है, तो एक तो एक सीधी सी बात है कि अगर यहाँ पे हो रही है तो रिजेक्शन आ गया, तो रिजेक्शन आ गया। अगर यहाँ पे मतलब एक बेरिश कैंडल बन रही है गैप डाउन ओपनिंग के पास तो रिजेक्शन आ गया, तो उसके बाद हम नीचे की साइड अपना ट्रेड प्लान करेंगे। ये तो काफ़ी सिंपल है, ठीक है। अगर मान लीजिए कि यहाँ पे हमको एक गैप डाउन ओपनिंग होती है लेकिन एक आपको ये कैंडल देखने को मिल जाती है, एक ग्रीन कैंडल देखने को मिल जाती है, फिर हमको थोड़ा सा वेट करना है कि ये जो बाईस हज़ार है इसका जो हाई है, मान लीजिए नीचे से ग्रीन कैंडल, तब जब तक ब्रेक ना हो बाईस हज़ार का लेवल का ये जो पिछला लास्ट कैंडल उसका हाई ब्रेक ना हो, तब तक हमें कोई ट्रेड एंट्री प्लान नहीं करेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर मान लीजिए मेजर गैप डाउन ओपन हो जाता है, इधर कहीं हो जाता है, फिर हम वेट करेंगे कि ये किसी रेजिस्टेंस या सपोर्ट पे जाए। मान लीजिए कि यहाँ पे है, या अगर ऊपर की साइड जाता है यहाँ खुल के, तो हम यहाँ पे नीचे की साइड का ट्रेड प्लान करेंगे, और अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर तो ऊपर की साइड, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यहाँ से चांसेस है कि फिर से वापस नीचे गिरेगा। सिमिलरली अगर यहाँ पे गैप गैप डाउन ओपनिंग होगी तो हम वेट करेंगे कि किसी तरह ये इस लेवल पे है, क्योंकि लेवल पे अगर जब आप ट्रेड लेते हो ना तो काफ़ी आपके लिए मतलब कि जो आपका रिस्क है वो काफ़ी कम हो जाता है, काफ़ी प्रोबेबिलिटी रहती है, हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप हो जाता है वो कि इस लेवल पे रिजेक्शन अगर मिला हमको देखने को मिला, मान लीजिए यहाँ पे फिर से इस तरह का हमको रिजेक्शन मिला है, देखिए कितना स्ट्रांगली नीचे आया था आज, लेकिन उसके लेवल के बियॉन्ड नहीं गया, और यहाँ इस लेवल को टच करते यहाँ से पासा ही पलट गया, ठीक है। मान लीजिए इसी तरह जैसे ये ऊपर गया है, यहाँ से फिर इसको एक रिजेक्शन देखने को मिलता है, फिर नीचे आ जाए, तो इसी तरह से होता है। और हमको क्या करना है, जैसे हम इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो सीधी सी बात है, एक चीज़ तो दिमाग में लेके चलनी है कि हमको एक, अगर हम क्लियर कंफर्मेशन के साथ ट्रेडिंग करेंगे तो हमको हो सकता है कि कुछ पॉइंट्स हमको कैप्चर करने को ना मिले, मतलब कि मैक्सिमम पॉइंट्स हम कैप्चर नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम हमारा जो ट्रेड रहेगा वो तो सक्सेसफुल रहेगा ना। अब मान लीजिए कि यहाँ पे कोई एंट्री प्लान नहीं करता, लेकिन यहाँ के बाद थोड़ा सा अगर किसी ने एंट्री की होती तो अल्टीमेटली उसको पता चल जाता है कि ठीक है, इसमें होता क्या है कि जब भी आ, कोई बड़ा कैंडल बनता है ना ये, उसके बाद थोड़ा सा कंसोलिडेशन होता है, फिर उसके बाद ब्रेकआउट होता है। ये फिनोमेना बार बार होता रहता है मार्केट में। तो ये धीरे धीरे जो लोग ट्रेडिंग करते हैं, ये लोग, आपका भी यही काम है कि आप प्राइस को भी थोड़ा ऑब्जर्व करना सीखिए कि प्राइस इस इस सिचुएशन में ऐसे कैसे हो रहा है, ठीक है। तो ये धीरे धीरे और आपका खुद का भी एक एक्सपीरियंस बिल्डअप होता है। तो इस तरह से हमने डिस्कस कर लिया कि कैसे कैसे हम किस किस कंडीशन में कैसे कैसे अपना ट्रेड प्लान करेंगे, ठीक है। अब चलते हैं, देखते हैं कि bank nifty में क्या चल रहा है और उसमें कैसे हम अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। देखिए bank nifty में भी हमको क्या देखने को मिल रहा है कि एक डाउन ट्रेंड तो था ही, मतलब डाउन ट्रेंड ऐसे नहीं ऐसे था, ठीक है। तो अभी क्या देखने को मिल रहा है कि भाई यहाँ भी ये जो forty five thousand five hundred का था, यहाँ पे इसको सपोर्ट मिला, काफ़ी स्ट्रॉन्ग नीचे आया, स्ट्रांगली मतलब इसको आया, लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया, काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल था। ब्रेक क्यों नहीं कर पाए, ये बहुत बड़ा मतलब कि रीज़न इसका पता है क्या है, आप इसका वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम कितना छोटा है। मतलब क्या होता है कि अगर वॉल्यूम अगर आपका प्राइस का साथ नहीं दे रहा है, then that move can not be a valid move.
यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे वॉल्यूम काफ़ी, इसमें भी वही चीज़ है, एक्सेप्शनली हाई है, तो बहुत जंप करके बाइंग हुई है, ठीक है। वो हमको F I I D I data में भी देखने को मिल सकता है मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। तो अभी इसमें हमको देखते हैं कि प्राइस का स्ट्रक्चर के हिसाब से क्या क्या पॉसिबल हमारा ट्रेड सिनेरियो रह सकता है कल के लिए। तो हमको यहाँ से दिख रहा है कि यहाँ से तो ऊपर चला गया, ठीक है। अब ऊपर चला गया तो ये कहाँ पे forty six thousand five hundred के अराउंड ही यहाँ पे इसको एक रेजिस्टेंस है। ये एग्जैक्टली वहाँ भी नहीं है, forty six thousand five hundred तो और थोड़ा ऊपर है, ये actually forty six thousand four hundred ही है फिर भी, लेकिन वही फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड का एक यहाँ पे रेजिस्टेंस है। जिससे देखिए क्योंकि bank nifty में पॉइंट्स काफ़ी जल्दी कैप्चर होते हैं, इसीलिए जो हंड्रेड पॉइंट्स का जो डिफरेंस है आपका निफ्टी में वो उतना मतलब कि इक्विवेलेंट नहीं है bank nifty में। bank nifty का hundred point is like fifty points of Nifty, तो उतना ही डिफरेंस रहता है। तो ये थोड़ा जो जब भी प्राइस में वो आता है ना, देखिए जैसे ये ये जो लेवल बना है ये बेसिकली तो ये एक जोन है आपका forty six thousand five hundred के अराउंड, लेकिन ये आपको फोर हंड्रेड तक भी उसमें कवर हो जा रहा है, मैं यही बोलना चाह रहा हूँ। तो मतलब कि हंड्रेड पॉइंट्स का एक जोन आराम से बन सकता है इसमें। हंड्रेड पॉइंट जो हम निफ्टी फिफ्टी में देखते हैं वैसा हंड्रेड पॉइंट इतना इक्विवेलेंट नहीं है यहाँ पे। तो हमको क्या देखने को मिल रहा है कि नेक्स्ट जो हमारा जो एक रेजिस्टेंस है वो है forty six thousand five hundred, और एक इमीडिएट जो सपोर्ट हमको देखने को मिल रहा है वो है फोर्टी सिक्स थाउजेंड पे, ठीक है। तो अब हमको क्या देखने को मिल रहा है कि प्राइस अब यहाँ से यहाँ गया तो एक यहाँ पे पुल बैक लेने की कोशिश किया और यहाँ पे पुल बैक लेने के बाद फिर से ऊपर गया, ठीक है। और जो प्रीवियस हाई था उसके पास जाके क्लोज हो चुका है, जो आज का भी जो हाई था सबसे, ठीक है। तो अब हमारा ट्रेड प्लान कैसा हो सकता है अलग अलग सिनेरियोज के हिसाब से। एक तो पहले हम देख लेते हैं कि अगर हम फ्लैट ओपनिंग की बात करें, अगर फ्लैट ओपनिंग हो जाता है तो हमको यही चेक करना है कि भाई जब भी इस रेजिस्टेंस, अगर मान लीजिए कि एक बुलिश कैंडल बनता है और प्राइस जाके इस रेजिस्टेंस को टकराता है, तो क्या वहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन या स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट हो रहा है। अगर स्ट्रॉन्ग नहीं है, मान लीजिए इस टाइप का चल रहा है, इस टाइप का मामला है, मतलब कि ट्रेड लेके फ़ायदा क्या, तो हमको पहले देखना है कि यहाँ जा रहा है या तो बहुत स्ट्रांगली उसको ब्रेक करके ऊपर चला जाए या ऐसे ऐसे रहेंगे ना बस, मतलब रिजेक्ट हो जाए, तो फिर हम उसके हिसाब से देखेंगे। तो अब हम मान लीजिए कि अगर इसको ब्रेकआउट मिल जाता है तो फिर तो हमारा ट्रेड प्लान होगा बुलिश साइड में, ठीक है, बुलिश एंट्री हमारी बनेगी, जिस भी मतलब कि हम ऑप्शन बायर बाइंग कर रहे हैं या सेलिंग कर रहे हैं। अगर मान लीजिए कि यहाँ से रिजेक्शन दिखता है तो फिर तो हमारी बेयरिश एंट्री बनेगी, ठीक है, हो गया ये।
और फ्लैट के केस में हमने बता दिया। और फ्लैट के केस में इन केस मान लीजिए कि ये बीच में क्लोज हुआ ना, तो अगर मान लीजिए कि दूसरा अगर सिनेरियो ये भी हो सकता है कि यहाँ पे एक इस टाइप की कैंडल बन जाए, ठीक है, मतलब कि एक बियरिश कैंडल बन जाए, तो भी हमको वेट करना है कि ये जो फोर्टी सिक्स थाउजेंड है यहाँ तक आए, इसके बीच में कहीं हमको ट्रेड लेने की कोशिश नहीं करना, ठीक है। या तो इन दो इसका एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन यहाँ पे हो, या तो इसका ब्रेकडाउन या रिजेक्शन यहाँ पे हो। तो जिस भी अगर लेवल पे हम, मैंने पिछले बार भी यही बताया कि हमें लेवल्स पे ही ट्रेड करना चाहिए, जिससे हमारा ट्रेड में एक्यूरेसी बढ़ जाता है, ठीक है। तो फ्लैट ओपनिंग के केस में ऐसा हो गया। अब हम मान लीजिए कि बात कर लेते हैं कि गैप अप ओपनिंग की। गैप अप ओपनिंग अगर माइनर गैप अप ओपनिंग होता है यहाँ पे हो जाता है, और उसमें एक हमको बियरिश कैंडल देखने को मिलती है, तो सिंपल है, हमको नीचे की साइड ट्रेड देखना है। अगर मान लीजिए कि एक बुलिश कैंडल होता है और स्ट्रॉन्ग कैंडल बन जाता है, जैसे क्योंकि अब इसमें भी जो हमको वॉल्यूम का जो बार है देखने को लग मिल रहा है, उसे तो यही लग रहा है कि बुलिशनेस है, तो मान लीजिए बुलिश कैंडल मिलता है तो फिर हमको ऊपर की साइड ट्रेड एंट्री देखनी है, और हमारा टारगेट भी हमको दिख रहा है कि नेक्स्ट टारगेट यहाँ रहेगा, इसको भी ब्रेक मिल गया तो फोर्टी सेवन थाउजेंड। तो इतना कवर करना एक दिन में पॉसिबल है, क्योंकि मार्केट तो उस हिसाब से मतलब आपको चल रहा है। देखिए अट्ठाईस तारीख को यहाँ से यहाँ आ गया, तो वो मतलब कि अभी एक नेक्स्ट डे यहाँ से यहाँ जाना उसको मतलब कोई बड़ी बात नहीं है। तो मतलब गैप अप के माइनर गैप अप के केस में ऐसा हो गया। अब मान लीजिए दूसरा वही है कि गैप अप ओपनिंग में हमको इस तरह का दिख गया कि भाई गैप अप तो हुआ लेकिन एक रेड कैंडल बन गई ऊपर से नीचे, ठीक है। तो हमको वेट कर लेना है कि जो forty six thousand five hundred का लेवल है इसको ब्रेक डाउन हो जाए, इसका मतलब नीचे की साइड नेगेटिव ब्रेकआउट हो जाए, ठीक है। तो नेगेटिव जब ब्रेकआउट होगा तब हम नीचे की साइड अपना एक ट्रेड देखें। तो ये हो गया हमारा दो तरह का गैप अप ओपनिंग। अब हम देखें गैप डाउन ओपनिंग के लिए क्या कर सकते हैं। गैप डाउन के माइनर है, ठीक है, गैप डाउन कहीं भी हम अगर नीचे जाता है तो हम वेट करेंगे कि यहाँ पे एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन हो रहा है या नहीं। अगर मान लीजिए कि ऊपर जाता है, ठीक है, गैप डाउन हो गया जहाँ भी, अगर बीच में हमको इसमें गैप डाउन या गैप अप ओपनिंग से उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, हमको मेन है कि हमारा जो भी लेवल है वहाँ पे जाके प्राइस कैसे रिएक्ट कर रहा है, प्राइस क्या उसको ब्रेकआउट कर रहा है या रिजेक्ट हो जा रहा है वहाँ से, तो उसी हिसाब से हम अपना Trade plan बनाएंगे अलग अलग लेवल्स, ठीक है। तो I hope कि निफ्टी फिफ्टी और bank nifty में हमको किस तरह से ट्रेड लेना है कल को हमको एक आइडिया मिल गया होगा। अब चलिए कुछ स्टॉक्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो स्टॉक्स है वो है मुथूट फाइनेंस का, ठीक है। मुथूट फाइनेंस में हमको क्या देखने को मिल रहा है कि इसमें ऑलरेडी एक डाउन ट्रेंड था, ठीक है। डाउन ट्रेंड के बाद क्या हुआ कि इसमें मार्केट में एक बढ़िया सा पुल बैक आया, एक हेल्दी पुल बैक आया, ठीक है। दो तीन दिन का ये डाउन ट्रेंड चल रहा था, एक एक तो पुल बैक पहले भी था लेकिन ये उतना स्ट्रांग नहीं था, उसके नीचे फिर ब्रेक करके मार्केट गया और फिर जो प्रीवियस इसका रेजिस्टेंस था वहाँ पे आके इसको एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला है सबसे पहले तो, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे की साइड भी इसको एक कैंडल फॉर्म हो गया है, ठीक है। तो हमको क्या दिख रहा है, इसको थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ।
तो जूम करके हमको क्या दिख रहा है कि एक तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिला है इसको एक रेजिस्टेंस के पास, जो इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस था, और फिर उसके बाद भी वहाँ से एक तो मतलब कि इन्वर्टेड हैमर जो टाइप की कैंडल बनी है, इन्वर्टेड हैमर एग्जैक्टली नहीं है, मतलब कि आपको आप इसको बियरिश कैंडल समझ सकते हैं। और क्या बोलते हैं, उसके बाद भी हमको एक आ, मतलब कि बियरिश इनगल्फिंग टाइप की कैंडल देखने को मिल रही है। हमको क्या देखने को मिल रहा है कि यहाँ से इसको एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन देखने को मिला है। ये तीनों कैंडल देखने को मिले देखेंगे तो हमको इससे देखने को मिल रहा है कि भाई इसमें रिजेक्शन तो है, इस पॉइंट से मार्केट ऊपर नहीं जाना चाहता। तो अगर नेक्स्ट डे हमको इसमें ट्रेड लेना हो तो हम किस साइड लेंगे? हमारा सबसे पहला तो है कि भाई उसको देख के तो हमको निगेटिव साइड का ही ट्रेड लेना चाहिए। अब हमको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि हमको ट्रेड लेंगे तो लेंगे कैसे, ठीक है। तो हमको अगर ट्रेड लेना, मान लीजिए कि फ्लैट ओपनिंग हो जाती है कहीं भी यहाँ पे जहाँ क्लोजिंग हुई, तो हमको वेट करना है कि ये जो इसका लो है, ये आज की जो क्लोजिंग कैंडल थी फिफ्टीन मिनट्स की, इसका जो लो है अगर उसका ब्रेकडाउन हो जाता है, निगेटिव ब्रेकआउट होता है, तो ही हम कुछ इसमें निगेटिव एंट्री के बारे में सोच सकते हैं। ऊपर के साइड हमको ट्रेड लेने से इसमें बचना चाहिए। हो सकता है कि ऊपर की साइड थोड़ा बहुत जाए फिर नीचे आ जाए, तो ऊपर की साइड इसमें ट्रेड रिकमेंडेड इसलिए नहीं होता क्योंकि अगर आप बड़े टाइम फ्रेम पे भी देखोगे तो ये डाउन ट्रेंड में है, मतलब कि पुल बैक बनता है तो इसमें आप ले सकते हैं, लेकिन ट्रेंड के अगेंस्ट जाना is not recommended. या आप ट्रेंड के अगेंस्ट जाके ट्रेड लो वो रिकमेंडेड नहीं है। आप ट्रेंड के साथ ही, क्योंकि मतलब stock market में कहते हैं ना कि ट्रेंड is your friend, तो ट्रेंड के साथ अगर आप ट्रेड लोगे तो ज़्यादा मतलब कि वो रिलायबल रहता है। हो सकता है कि आपको धोखा मिल जाए, हमेशा ऐसा मूव देखने को ना मिले। तो ऊपर की साइड तो आपको एकदम ट्रेड नहीं सोचना है, नीचे की साइड भी तब सोचना है जब इसका ये जो लो है ये ब्रेक हो जाए, तब आप इसमें कोई ट्रेड प्लान बना सकते हो। और अगर आपको मतलब इसमें स्टॉप लॉस रखना चाहते हो तो आपको अपने हिसाब से देखना पड़ेगा। आपका अगर रिस्क मतलब एपेटाइट ज़्यादा है तो फिर आप इसको मतलब कि एटलीस्ट इसको तेरह सौ तो इस पर स्टॉप लॉस रखना। अगर आप इधर कहीं एंट्री लेते हो तो तेरह सौ का जो नंबर है ना वो वहाँ पे आप स्टॉप लॉस रख सकते हो, ठीक है। अगर उससे भी मतलब कि ज़्यादा स्टॉप लॉस रखना चाहते हो तो फिर आप ये जो हमारा जो प्रीवियस तेरह सौ चार का जो एक लेवल है तेरह सौ चार पे आप रख सकते हो, ठीक है। तो थोड़ा सा डिफरेंस है, मतलब अल्टीमेटली तेरह सौ चार तो आपका रहेगा ही कि उससे ऊपर चला गया तो फिर तो कैसे भी निकल जाना है। अगर मान लीजिए तेरह सौ के पास आके थोड़ा बहुत ऐसे ऐसे करता है तो आप वेट कर लेना। और कभी भी स्टॉप लॉस मेंटल रखा जाता है, क्योंकि अगर आप कंप्यूटर का स्टॉप लॉस लगाओगे तो हो सकता है टच करके वापस से नीचे आ जाए, तो उस मामले में और ज़्यादा दुख होता है कि भाई गया तो मेरे ही साइड में लेकिन मेरा स्टॉप लॉस हिट करा के गया। तो आपको देख लेना होता है कि भाई अगर तेरह सौ पहुंच गया है, चलो ठीक है, ऊपर उसके ऊपर जा रहा है तो निकल जाएंगे। तो उतना हमको रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो लेके चलना पड़ता है। टारगेट हमारा मैक्सिमम यहाँ तक आ सकता है, बोल सकते हो कि बारह सौ ये जो है पैंसठ तक, ठीक है, क्योंकि नीचे इसके बीच के बीच में कोई ऐसा लेवल नहीं है, तो हम रख सकते हैं, लेकिन अगर वो अचीव हो जाए तो ठीक है, अदरवाइज हमको जब भी लगेगा कि भाई मान लीजिए कि बहुत सारी बेरिश कैंडल बन रही है और अचानक से एक बुलिश कैंडल बन गई, तो हम वहाँ पे हमको सचेत हो जाना हो सकता है, तो हम एग्जिट भी कर सकते हैं अगर हम बहुत ज़्यादा कंजर्वेटिव होकर ट्रेड कर रहे हैं तो। तो इस तरह से आप इसमें अपना Trade plan बना सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा इंडस टावर्स, ठीक है। इंडस टावर में हमको क्या देखने को मिल रहा है कि अप ट्रेंड में था और एक प्रीवियस हाई इसने बनाया था छब्बीस तारीख को, उसके बाद से नीचे आया, इसने एक बेस बनाते हुए अपना जो हाई है वहाँ पे इसको ब्रेक कर दिया। ब्रेक करने के बाद इसको छोटा सा यहाँ पे रिएक्शन मिला, इंडिसीजन कैंडल है। तो हमको इसमें देखना है कि हमको इसमें हम चाहें तो देखिए इसमें क्या है कि दो दोनों सिनेरियोज पॉसिबल है, या तो इसमें ब्रेकआउट हो चुका है मान लीजिए तो ऊपर की साइड भी जा सकता है और नीचे की साइड भी आ सकता है, क्योंकि ऑलरेडी ये ऊपर की रेजिस्टेंस पे इसमें, ठीक है। तो हम एक बार देखते हैं कि इसमें हम ट्रेड कैसे प्लान करें। तो इसका जो एक अभी जो प्रीवियस सबसे लास्ट कैंडल बनी, इसका जो हाई बन गया, हमको कल देखना है कि अगर कोई यहाँ पे बुलिश कैंडल बनती है, ठीक है, किसी भी टाइम में अगर इसको ब्रेक कर देती है, मान लीजिए कि ये दो सौ पचपन का प्राइस है, ठीक है, दो सौ पचपन का प्राइस अगर कोई बुलिश कैंडल ब्रेक कर देती है तब हम इसमें कोई बुलिश एंट्री बनाने के बारे में सोच सकते हैं। अदरवाइज अगर इसको मान लीजिए कि यहाँ से हमको देखने को मिल रहा है कि यहाँ से इंडिसीजन आया है, मतलब कि गया तो स्ट्रांगली है लेकिन वहाँ जाके ये सस्टेन नहीं किया और इंडिसीजन देखने को मिल रहा है, तो हमको दोनों तरह का पॉसिबल है कि। और यहाँ पे हमको क्या देखने को मिल रहा है कि वॉल्यूम भी ज़्यादा है इंडिसीजन के साथ, तो यहाँ पे जो बायर और सेलर है वो दोनों डिसाइड नहीं कर पा रहे कि भाई कि जाना किधर है, दोनों एक दूसरे को बराबर से डोमिनेट कर दिए हैं, ठीक है। तो अब कल वही डोमिनेट करेगा जो भी जिस साइड इसको पुश मिलेगा। तो अगर इसका लो ब्रेक होता है तो हम एक डाउन साइड की एंट्री देखेंगे, अगर हमको इसका हाई ब्रेक होता है तो अप साइड की एंट्री देखेंगे। तो दोनों चीज़ें पॉसिबल हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा लड़ाई हुई है बायर और सेलर की, आपको वॉल्यूम में भी दिख रहा है, ठीक है। तो ये काफ़ी सिंपल है, आप इस तरह से ट्रेड कर लेना। और जिस साइड का भी हम ट्रेड लेंगे स्टॉप लॉस कैसे रखेंगे, मान लीजिए कि हम डाउन साइड का हमने ट्रेड ले लिया तो हमारा स्टॉप लॉस मैक्सिमम ये क्या बोलते हैं, ये जो उसका हाई है वहाँ तक रहेगा, और इसमें अप साइड का ट्रेड लिया तो उसका लो, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं। नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा कंटेनर कॉर्पोरेशन का। देखिए कंटेनर कॉर्पोरेशन क्या है कि मैंने कभी स्विंग में भी डिस्कस किया होगा, ये ऑलरेडी अप ट्रेंड में चल रहा है बहुत बड़े बड़े टाइम फ्रेम में। अब उसमें क्या होता है कि बीच बीच में आपको ये देखने को मिलता है कि पुल बैक बन रहा होता है, अगर प्राइस जाएगा तो सीधे सीधे तो जाएगा नहीं, वी शेप टाइप का। तो ये हमको देखिए बड़े टाइम फ्रेम पे पुल बैक देखने को मिल रहा है। ये वन आवर का चार्ट है, अगर आप फोर आवर का देखोगे तो इस तरह का दिख रहा है। तो हमको क्या देखने को मिल रहा है कि भाई मतलब इसमें बढ़िया से एक अप ट्रेंड तो है ही।
अब जब ये पुल बैक बना रहा था ना, तो ये हमारे फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे ये मतलब कि डाउन ट्रेंड में था, लेकिन ये जो प्रीवियस उसका बड़े टाइम फ्रेम पे एक सपोर्ट बना हुआ था, वहाँ पे आके इसको एक रिजेक्शन मिला। ये देखिए, तो रिजेक्शन का बहुत बड़ा प्रतीक है। और उसके बाद हमको क्या देखने को मिल रहा है कि ये बड़े बड़े इसमें वो फॉर्म हुए हैं, दो volume bars, strong volume bar देखने को मिल रहा है, और प्राइस भी उसी के अकॉर्डिंग को। अब यहाँ पे इसको ट्रेंड रिवर्सल होना चाहिए, ठीक है, ट्रेंड रिवर्सल के लिए तैयारी कर रहा है। तो अब ट्रेंड रिवर्सल कंफर्म कैसे होगा कि आज की जहाँ भी क्लोजिंग हुई है ऑलरेडी एक हाई पे क्लोज हुआ है, तो कल को अगर ये जो करंट हाई है जो मारूबोजू कैंडल टाइप की बनी हुई है, यहाँ इसके ऊपर अगर इसको ब्रेक हो जाता है तो एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट इसका भी हो जाता है। मान लीजिए कि नाइन एटी फाइव का लेवल है, nine eighty five point six five, nine eighty point point six five से नाइन एटी सिक्स अगर ब्रेक हो जाता है, चला जाता है ऊपर, तो ज़्यादातर चांसेस है कि इसमें एक बुलिश रैली आ जाएगी, ठीक है। अब उसके हिसाब से हम अपना अपसाइड एंट्री प्लान कर सकते हैं। इसमें डाउनसाइड एंट्री के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि ये ऑलरेडी अपने एक सपोर्ट के बहुत करीब है और प्लानिंग बड़ा टाइम फ्रेम यही बता रहा है कि भाई ऊपर जाएगा, तो डाउनसाइड एंट्री इसमें रिकमेंडेड नहीं है, आपको केवल अपसाइड की तरफ एंट्री देखनी है। और जिस भी कैंडल पे आप लेंगे, अगर कैंडल का साइज़ छोटा छोटा तो नहीं होना चाहिए, I think आपको एक स्ट्रॉन्ग कैंडल ही अज्यूम करना है कि यहाँ पे कभी भी बने एटलीस्ट कि अगर मान लीजिए कि थोड़ा बहुत ऊपर जाके लेते हैं तो फिर तो आपका स्टॉप लॉस यही नाइन एटी फाइव का ही हो जाएगा। अगर इधर उधर कहीं ले लेते हो तो फिर इसका भी लो आपका स्टॉप लॉस करेगा। लेकिन किसी भी सिचुएशन में आप इसको लो को ना रख के आप चाहें तो नौ सौ अस्सी है ना, इसको आप स्टॉप लॉस रखिए, ठीक है। और अपसाइड की तरफ ही हमको इसमें एंट्री देखनी है। तो ओवरऑल यही था आज की वीडियो में, हमने इंडाइसेस भी डिस्कस कर लिया, हमने स्टॉक्स भी डिस्कस कर लिया। तो I hope कि आप लोगों को सारा जो Trade plan है समझ में आया होगा, और अपना जो भी फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।